नमस्कार, आप सभी का स्वागत है Kisan Tak चैनल पर। इस वीडियो में हम अगले 10 दिनों के दौरान क्या संभावनाएं बन रही हैं भारत में, उत्तर भारत के क्षेत्रों में डब्ल्यूडी से या फिर दक्षिण भारत में विंटर मानसून से, और जो इस समय फिलीपींस को पार कर चुका है टाइफून ट्रॉपिकल स्टॉर्म, जिसे हम अपनी भाषा में अपने क्षेत्र में आने वाले तूफान के रूप में जानते हैं, उस सिस्टम का क्या असर भारत के मौसम पर पड़ेगा, ये सब कुछ जानेंगे। इस समय तापमान किस रेंज में हो रहा है, 20 शहरों का देखेंगे न्यूनतम और अधिकतम, और साथ में अगले 10 दिनों के दौरान कहां पर संभावनाएं बनेंगी, क्या डब्ल्यूडी भारत के उत्तरी क्षेत्रों को अभी भी तरसाता रहेगा या पहाड़ों पर बर्फबारी का नज़ारा दिखाई पड़ेगा, क्योंकि बर्फबारी एक ऐसा फैक्टर है जिसे आप सभी अच्छी तरह जानते हैं कि जब तक उत्तर भारत के पहाड़ों पर कश्मीर से उत्तराखंड के बीच में बर्फ अच्छी नहीं पड़ती तब तक तेलंगाना या आंध्र प्रदेश तक ठंडी हवाएं नहीं पहुंचती हैं। उत्तर के उत्तर की तो बात ही छोड़ दीजिए, उत्तर भारत के मैदानी इलाकों में पंजाब, हरियाणा, दिल्ली, चंडीगढ़, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, इन तमाम जगहों पर भी अभी तापमान ज़्यादातर हिस्से ऐसे हैं जहां पर सामान्य से ऊपर रिकॉर्ड किए जा रहे हैं। सबसे पहले आपको मैं टाइफून की स्थिति दिखाता हूं। इंजिंग नाम है टाइफून का, Y N S X I N G, और ये इस समय फिलीपींस को पार कर रहा है। इस समय आज की स्थिति है, आज शुक्रवार 8 नवंबर को, जिस दिन ये वीडियो मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ। और यहाँ पर फिलीपींस को उत्तरी क्षेत्रों को तबाह में तबाही मचाने के बाद ये सिस्टम आगे बढ़ रहा है और काफ़ी ज़्यादा रफ्तार है, 91 नॉट्स, लगभग पौने दो सौ किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवाएं इसके प्रभाव से इसके इर्द गिर्द चल रही हैं। ये सिस्टम आगे बढ़ते हुए 12 नवंबर के आसपास अनुमान है कि वियतनाम और थाईलैंड के आसपास पहुंचेगा। जब ये सिस्टम आगे बढ़ रहा है पश्चिमी दिशा में, उस दौरान इसकी जो इंटेंसिटी है वो लगातार कम होती जाएगी। इंटेंसिटी का आप अंदाज़ा इस बात से लगाएं, लगातार आप देख सकते हैं, एक तो विंड स्पीड कम हो रही है, 113 नॉट की कल थी जब इसने लैंडफॉल किया था यहाँ पर वियतनाम के पास, फिलीपींस के पास। इसके बाद आगे बढ़ा तो 91 नॉट्स है और 78 नॉट्स टुमारो होगी और 68 उसके बाद संडे को, मंडे को 49 और उसके बाद हवा की स्पीड और कम हो जाएगी। और इसके साथ साथ एक पैरामीटर और है जो कि प्रेशर बढ़ने के रूप में हमें दिखाई पड़ रहा है। यहाँ पर आप देखें 970 एच पी ए कल दिख रहा है और उसके बाद 975, 992 और 1006, यानी जितना ज़्यादा प्रेशर होगा उतनी एक्टिविटी कम होगी। इसीलिए जब प्रेशर कम होता है, जो दबाव है वो जैसे जैसे कम होता चला जाएगा, उतना ही ज़्यादा मात्रा में नमी वाली हवाएं या पानी समुद्र से ऊपर की तरफ उठेगा और वो क्लाउड फॉर्म में हवा के साथ आगे बढ़ेगा, तमाम जगहों पर प्रभाव उसका पड़ेगा। तो फिलहाल ये सिस्टम बहुत सिग्निफिकेंट नहीं है, लेकिन कहीं ना कहीं इसके चलते बंगाल की खाड़ी पर हवाएं आ रही हैं, आप देख सकते हैं। लेकिन ये हवाएं अभी इतनी प्रभावशाली नहीं है कि भारत के तटीय क्षेत्रों को या अंदरूनी इलाकों को व्यापक पैमाने पर प्रभावित कर सकें। इसके बावजूद इतना ज़रूर मैं कहना चाहूँगा कि अगले 10 दिनों के दौरान 18 नवंबर तक बीच बीच में आप देखेंगे ये जो वैक्यूम दिखाई पड़ रहा है जहां पर हवा की रफ्तार बहुत कम है, झारखंड है, पश्चिम बंगाल, बिहार, ओडिशा, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश के पूर्वी क्षेत्र, उत्तर प्रदेश का लगभग पूरा हिस्सा, इन सभी भागों पर अधिकांश इलाके ऐसे होंगे जहां पर थोड़ी सी नमी यहां पर बंगाल की खाड़ी से पहुंचती रहेगी। धुंधला मौसम रहेगा, धूप मध्यम रहेगी, कम रहेगी और उमस भरी गर्मी दोपहर के समय अभी भी बनी रहेगी, टेम्परेचर ज़्यादा रहने के कारण। और टेम्परेचर ज़्यादा इसलिए रहेगा क्योंकि उत्तर की ठंडी हवाएं अभी तक नहीं पहुंच रही हैं और पूर्वी हवाओं का प्रभाव यहाँ पर अभी बना हुआ है। तो यहाँ पर हल्के बादल भी दिखाई पड़ेंगे, कहीं पर आपको ऐसा लग भी सकता है कि बरसात होने वाली, लेकिन बरसात की उम्मीदें नहीं है। दक्षिण भारत के क्षेत्रों पर इस समय north east monsoon, winter monsoon का सीजन चल रहा है और दक्षिण भारत के इन पांच सब डिवीजन पर इसका प्रभाव पड़ेगा आने वाले समय में। वैसे बरसात धीरे धीरे बढ़ रही है और अगले दस दिनों के दौरान अच्छी खासी बरसात हमें साउथ तटीय, साउथ कोस्टल आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु का पूरा region, Kerala, south interior Karnataka, Telangana के कुछ भाग और लक्षद्वीप, पुदुचेरी, इन तमाम जगहों पर व्यापक असर दिखाई पड़ सकता है। उत्तर भारत के भागों से एक डब्ल्यूडी भी गुजरने वाला है। तेरह से उत्तर भारत के पर्वतीय क्षेत्रों पर इसका असर दिखना शुरू हो जाएगा। दक्षिण भारत में तो आप देख ही रहे हैं कि बारिश की गतिविधियां आपसे बढ़ रही हैं और ये तेरह चौदह का प्रोजेक्शन है। तेरह चौदह नवंबर को, तेरह तेरह नवंबर को जब डब्ल्यूडी यहां से गुजर रहा होगा उस दौरान गिलगित बाल्टिस्तान, मुजफ्फराबाद के अलावा अनुमान है कि जम्मू कश्मीर और हिमाचल के कुल्लू मनाली, लाहौल स्पीति का जो हायर रीचेज हैं, उत्तरी क्षेत्र हैं, इन भागों में और साथ ही साथ लद्दाख के कुछ हिस्सों में बर्फ गिरनी शुरू हो सकती है या बरसात शुरू हो सकती है। तो ये बर्फबारी और ये बरसात उत्तर भारत के पहाड़ों पर जो होगी, उसके बाद यहाँ से जो हवाएं चलेंगी वो उत्तर के उत्तर में पंजाब से लेकर पूरब में पटना तक तमाम जगहों पर तापमान को नीचे ले आएंगी। बालासोर, भद्रक, मयूरभंज, केंदुझार से लेकर ओडिशा से लेकर छत्तीसगढ़ और गंगीय पश्चिम बंगाल के तमाम इलाकों पर इन हवाओं के प्रभाव से तापमान में गिरावट होगी। ये हवाएं अपना रुख बदल रही है 10 नवंबर के बाद से। तो 10 नवंबर से ही उत्तर प्रदेश में और बिहार, झारखंड, पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश के पूर्वी रीजन, इन तमाम जगहों पर पारा धीरे धीरे नीचे आने लगेगा। लेकिन वेस्ट एमपी, राजस्थान के ज़्यादातर भागों पर अभी भी गर्मी और उमस इस पूरे 10 दिनों के दौरान बनी रहेगी। अब मैं आपको दिखाता हूं सबसे पहले टेम्परेचर की स्थिति। न्यूनतम तापमान जो कि इस समय सबसे महत्वपूर्ण हो जाता है आम लोगों के लिए जानने के लिए कि इस समय देश में किस प्रकार की सर्दी पड़ रही है और किस तरफ रुझान मौसम का दिखाई पड़ रहा है। इस बार अनुमान है कि ला नीना का प्रभाव रहने के कारण सर्दी अच्छी पड़ेगी, लेकिन डीले बहुत हो रहा है। अभी तक उत्तर के पहाड़ों पर डब्ल्यूडी नहीं आया, बर्फ नहीं गिरी और उसके चलते तापमान में गिरावट नहीं हो रही है। तो अभी सिचुएशन जो है वो जारी रहने वाली कुछ दिनों तक। फिलहाल अभी जो टेम्परेचर रिकॉर्ड किए जा रहे हैं, जम्मू कश्मीर के काजीगुंड में सबसे कम तापमान रहा, न्यूनतम तापमान तीन दशमलव दो डिग्री सेल्सियस, श्रीनगर में चार दशमलव नौ डिग्री, बनिहाल में पाँच दशमलव छः, गुलमर्ग में छः दशमलव चार। ये सारे चार स्थान जो हैं वो जम्मू कश्मीर के हैं। और मनाली में देख सकते हैं हिमाचल प्रदेश में आठ दशमलव एक डिग्री पारा रहा। ये सब एवं नॉर्मल हैं, सामान्य से ऊपर हैं पहाड़ों पर भी तापमान। मुक्तेश्वर कुमाऊं उत्तराखंड में नौ दशमलव एक और इसके बाद आप देखें सिर्फ छः स्थान ऐसे हैं इस समय नवंबर के पहले सप्ताह के बीतने के बाद जहां पर तापमान 10 डिग्री से नीचे है, जबकि 10 डिग्री से नीचे के तापमान वाले शहरों की सूची 20-25 से ऊपर पहुंच जाती है 10 नवंबर तक आते आते, 8 नवंबर तक आते आते। यहाँ पर भुंतर में जम्मू कश्मीर में तापमान 10.1, शिलोंग मेघालय में 10.7, कोडईकनाल तमिलनाडु में 11 डिग्री सेल्सियस और 11.6 डिग्री सेल्सियस तापमान रिकॉर्ड किया गया सुंदरनगर हिमाचल प्रदेश में। 11.8 पचमढ़ी मध्य प्रदेश में, पचमढ़ी मध्य प्रदेश का जो कि हिल स्टेशन है आप जानते ही हैं, शिमला से ज़्यादा ऊंचाई पर ये स्थित है, यहाँ पर तापमान काफ़ी कम रहता है। माउंट आबू का भी यही हाल है, जहाँ पर तापमान बारह डिग्री सेल्सियस रहा राजस्थान में, शिमला में बारह दशमलव दो, ऊना हिमाचल प्रदेश बारह दशमलव दो, बारह दशमलव चार कोहिमा में, चेरापूंजी में तेरह डिग्री सेल्सियस तापमान दर्ज किया गया है और इतना ही तापमान रहा है सिक्किम के गैंगटोक और तमिलनाडु के ऊटी में भी। ऊटी भी पर्वतीय क्षेत्र है, हिल स्टेशन है। इम्फाल तुलिहाल मणिपुर के इम्फाल में तेरह दशमलव एक और धर्मशाला में तेरह दशमलव पाँच। तो ये स्थिति देश के अलग अलग भागों में न्यूनतम तापमान की अभी इस समय दर्ज की जा रही है। और इसके बाद अधिकतम तापमान की स्थिति देख लेते हैं। अधिकतम तापमान सबसे ज़्यादा गुजरात राजस्थान में रिकॉर्ड किया जा रहा है। गुजरात राजस्थान में उत्तर की हवाएं नहीं चल रही हैं ज़्यादातर भागों में, और वैसे ज़्यादातर हिस्से में नहीं चल रही देश के, लेकिन यहाँ पर और ज़्यादा उमस की स्थिति और वैक्यूम की स्थिति है, हवा ना के बराबर चल रही। दीसा में अड़तीस दशमलव छः हाईएस्ट टेम्परेचर रहा पिछले चौबीस घंटे में, राजकोट में अड़तीस दशमलव चार और अड़तीस दशमलव तीन रहा भुज में, बाड़मेर में सैंतीस दशमलव आठ और सुरेंद्रनगर में सैंतीस दशमलव पाँच, जैसलमेर में छत्तीस दशमलव आठ, छत्तीस दशमलव छः डिग्री पारा अहमदाबाद में रिकॉर्ड किया गया, वडोदरा में छत्तीस दशमलव चार, कर्नाटक के कारवार में भी सेम टेम्परेचर रहा और साथ ही साथ पोरबंदर गुजरात में भी तापमान इतना ही रहा छत्तीस दशमलव चार। वेरावल गुजरात में छत्तीस दशमलव तीन, छत्तीस दशमलव दो डिग्री अमरेली में रहा। बीकानेर राजस्थान में छत्तीस डिग्री सेल्सियस तापमान रिकॉर्ड किया गया, जहां पर थोड़ी बहुत हवाएं उत्तर की आ भी नहीं है। सुबह और शाम के समय मौसम ठीक हो रहा है, लेकिन दिन में गर्मी बनी हुई है। महाराष्ट्र में मुंबई में छत्तीस डिग्री इतना ही तापमान रिकॉर्ड किया गया हमें हमें दिख रहा है गांधीनगर और जोधपुर में। गुजरात में वल्लभ विद्यानगर में पैंतीस दशमलव नौ और पैंतीस दशमलव आठ डिग्री सेल्सियस तापमान रिकॉर्ड किया गया है फलौदी में, जो कि राजस्थान में है। सूरत गुजरात में पैंतीस दशमलव आठ और पैंतीस दशमलव छः भावनगर में गुजरात में ही तापमान रिकॉर्ड किया गया। तो ज़्यादातर स्थान गुजरात और राजस्थान के हैं, मुंबई है महाराष्ट्र का, बाकी सभी राजस्थान और कर्नाटक का कारवार, बाकी सभी जगहें बीस में से सत्रह राजस्थान और गुजरात की हैं। तो अभी इन दोनों राज्यों में गर्मी पड़ रही है और इसमें कोई ज़्यादा अंतर आने की संभावना भी नहीं। इस नवंबर से हवाएं यहाँ से अपना रुख बदलेंगी और अभी जो हवा पंजाब हरियाणा होते हुए और दिल्ली होते हुए पूर्वी राजस्थान के भागों से आगे बढ़ रही है, पश्चिमी मध्य प्रदेश से, आने वाले दो तीन दिनों में यानी 10 नवंबर के आसपास से ये हवाएं पंजाब, हरियाणा, चंडीगढ़, दिल्ली और उत्तर प्रदेश को प्रभावित करते हुए बिहार पहुंचेंगी। झारखंड, गंगी, पश्चिम बंगाल, ओडिशा और छत्तीसगढ़, पूर्वी मध्य प्रदेश पहुंचेंगी, जहां पर इन जगहों पर अभी जो धुंधली स्थिति बनी हुई है, धुंध बनी हुई है दिन में भी और सुबह के समय, जिसे आप कोहरा समझ रहे हैं, कोहरा बिल्कुल भी नहीं है, तो वो स्मॉग है। स्मॉग भी कहना ठीक नहीं है, वो सिर्फ स्मोक है, धुआं है, पोल्यूशन है। तो इस पोल्यूशन से लोगों को राहत मिलेगी जब ये हवाएं पहुंचेंगी और बंगाल की खाड़ी की हवाओं का प्रभाव यहाँ पर कम से कम होगा। तो इन जगहों पर इंडो गंगेटिक प्लेन्स, जो कि पंजाब से लेकर के हम कह सकते हैं बिहार तक का जो गंग उत्तर का मैदानी क्षेत्र है, पूरा स्ट्रेच, इस रीजन में लोगों को बड़ी राहत मिलेगी। तापमान गिरने से सुबह और रात का मौसम ठंडा होगा, दिन में भी मौसम खुशनुमा लगने लगेगा। ये परिस्थितियां डेवलप होंगी। और अगले दस दिनों में बारिश कहां पर संभावित है, आइए इसकी बात कर लेते हैं। सबसे ज़्यादा जो संभावनाएं दिखाई दे रही हैं, क्योंकि जो टाइफून आ रहा है उसके चलते, उसके प्रभाव से जब वो आगे बढ़ेगा और बंगाल की खाड़ी में उसका रिमेनेंट इम्पैक्ट दिखाई पड़ेगा, तो यहाँ से हवाएं थोड़ा सा और पुरजोर कोशिश करेंगी साउथ वेस्ट की तरफ चलने के लिए। लेकिन ये इस तरह से नॉर्थ ईस्टर्ली विंड्स आएगी पूरी, तो इसके कारण यहाँ पर नॉर्थ ईस्ट मानसून एक्टिव हो जाएगा और साउथ पेनिनसुलर रीजन, दक्षिणी प्रायद्वीपीय भारत के तमाम इलाकों के साथ साथ एडजॉइनिंग जो सेंट्रल पोर्शन है, सेंट्रल पेनिनसुला है, जिसमें आ, कुछ पोर्शन महाराष्ट्र का हो सकता है, मुंबई से लेकर गोवा के बीच में, और कोल्हापुर, सोलापुर, सिंधुदुर्ग का रीजन हो सकता है, जहां पर हल्की फुल्की बारिश हो सकती है। और ये बारिश आ, कम से कम आ, अभी चार पाँच दिनों के बाद संभावित है। चार पाँच दिनों तक तो फिलहाल महाराष्ट्र में और गोवा में बारिश नहीं होगी। पंद्रह सोलह के बाद यहाँ पर कुछ गतिविधियाँ हो सकती हैं। लेकिन तमिलनाडु के तटों पर आने वाले दिनों में और आंतरिक इलाकों में, कर्नाटक के तमाम आंतरिक हिस्सों में, तटीय क्षेत्रों, केरल, लक्षद्वीप और पुदुचेरी में और दक्षिणी तटीय आंध्र प्रदेश तथा रायलसीमा के रीजन में कई जगहों पर व्यापक वर्षा होने की संभावनाएं रहेंगी, हल्की से मध्यम के साथ अधिकांश इलाकों में और कहीं कहीं पर भारी। और तटीय ओडिशा और गंगीय पश्चिम बंगाल के तटवर्ती रीजन यानी कोलकाता, पुरी, पारादीप, कटक, भुवनेश्वर, इन भागों में कई जगहों पर भी बादल बढ़ेंगे या बादल रहेंगे, आते जाते रहेंगे और कुछ इलाकों में थोड़ा बहुत बूंदाबांदी भी हो सकती है। शेष गंगीय पश्चिम बंगाल और ओडिशा के पश्चिमी क्षेत्र, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र के बाकी सभी रीजन, गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, इन सभी सभी जगहों के साथ साथ पंजाब, हरियाणा, चंडीगढ़, दिल्ली और इधर बिहार, झारखंड, पश्चिम बंगाल, सभी भागों में ड्राई वेदर रहेगा। पूर्वोत्तर में लाइट रेन हो सकती है और उत्तर भारत के पर्वतीय क्षेत्रों के पास से जब डब्ल्यूडी गुजरेगा तो जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश के कुछ हिस्सों में, जैसा कि मैंने कहा था, बरसात या बर्फबारी होने की संभावनाएं बन रही हैं। इस बुलेटिन में अभी के लिए इतना ही। लगातार बने रहिएगा और मुझे फॉलो करते रहिए लगातार मौसम की जानकारियों के लिए। अगर कुछ अपडेट होगा तो ज़रूर आपके साथ जुड़ूंगा मौसम का हाल बताने के लिए। और आप इस वीडियो के बारे में अपनी क्या राय रखते हैं ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिखिए। अपने क्षेत्र के मौसम और अपनी फसलों की स्थिति के बारे में भी लिखिए ताकि हमें और जानकारियाँ मिले और हम अपडेटेड रहें आपकी अपनी क्रॉप की स्टेज के बारे में और उसको किस तरह के मौसम की आवश्यकता है इसके बारे में। एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो इसे लाइक ज़रूर करें। अगर चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन भी दबा दें।